हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको वेलवेट का ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग बताऊंगी। बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बैक साइड में डोरी लगा करके बनाई हूँ। ये मैं अड़तीस साइज़ का बना रही हूँ। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मैं वेलवेट का वन मीटर कपड़ा ली हूँ और इसको मैं फोल्ड करूँगी। तो इस तरह से मैं फोल्ड कर रही हूँ। कपड़े को मैं सही से सेट कर लूँगी। यहाँ पे मैं मेजरमेंट ले रही हूँ, उसी हिसाब से मैं फ़ोल्ड करी हूँ ताकि कपड़ा एक्स्ट्रा ना हो। और यहाँ पे मैं लंबाई ले रही हूँ। मैं ब्लाउज की लंबाई में रख रही हूँ पंद्रह इंच पे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी और इस निशान को मैं सीधा कर लूँगी। और यहाँ पे मैं शोल्डर ले रही हूँ साढ़े छः इंच पे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी। और यहाँ पे मैं आर्म होल ले रही हूँ साढ़े छः इंच पे। तो इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी। और मैं अड़तीस का बना रही हूँ तो नाइन इंच पे, साढ़े नाइन इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ। और यहाँ पे वेस्ट साइज़ में ले रही हूँ साढ़े आठ इंच पे और टू इंच का मैं मार्जिन ले रही हूँ और आर्म होल का मैं गुलाई दे दूँगी इस तरह से। और मैं नेक विड्थ में ले रही हूँ थ्री इंच पे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी और नेक लेंथ में ले रही हूँ फोर इंच पे। तो इस तरह से मैं एक बॉक्स बना दूँगी और इसकी मैं गुलाई दे दूँगी। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। ये मैं बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। ये मैं बैक में थोड़ा छोटा बनाऊँगी। मैं डोरी लगा करके बना रही हूँ। बैक साइड में मैं डोरी लगाऊँगी। तो इसकी मैं कटिंग कर चुकी हूँ और इसको रख करके मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूँगी। तो यहाँ पे मैं पहले निशान लगा दे रही हूँ ताकि पता चले इस तरह से। और यहाँ पे मैं फ्रंट पार्ट का मैं नेक नेक लेंथ में ले रही हूँ सेवन इंच पे। तो इस तरह से मैं निशान लगाऊँगी। मैं हल्का वी शेप में इस दे रही हूँ। तो इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी, थोड़ा वी शेप में कटिंग करूँगी। और यहाँ से मैं लंबाई ले रही हूँ तो लंबाई में उसी को रख करके बैक पार्ट का रख करके मैं लंबाई पे निशान लगा दूँगी और इस लाइन को मैं सीधा कर लूँगी। यहाँ पे मैं वेस्ट साइज़ ले रही हूँ साढ़े आठ इंच पे, टू इंच में एक्स्ट्रा ले रही हूँ, वन इंच में एक्स्ट्रा ले रही हूँ। ये मैं प्रिंसेस कट बना रही हूँ, इसको मैं सीधा कर लूँगी। और यहाँ पे बस्ट पॉइंट में टेन इंच पे रखी हूँ और यहाँ पे मैं फोर इंच से पे निशान लगा रही हूँ। और इस तरह से मैं सीधा लाइन खींच दूँगी और प्रिंसेस कट का मैं शेप दे दूँगी इस तरह से। और यहाँ पे मैं टू इंच पे निशान लगा रही हूँ, ऊपर साइड भी टू इंच पे, और इस तरह से मैं इसका शेप दे दूँगी। अब मैं यहाँ पे हाफ इंच में ऊपर के साइड में निशान लगा रही हूँ, इसकी मैं कटिंग कर लूँगी। ये मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। तो आर्म होल का मैं गुलाई दे रही थी।
तो यहाँ पे मैं कटिंग कर चुकी हूँ। इसको रख करके मैं इस पर सिलाई लगाऊँगी दोनों साइड में इसी तरह से। तो इसको मैं सही से रख करके इसको मिलाते हुए सिलाई लगाऊँगी यहाँ तक। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं गले पे सिलाई लगाऊँगी तो पट्टी में दूसरा में काट करके मैं इस पे सिलाई लगाऊँगी और इसको फोल्ड करके मैं सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। मैं फ्रंट ओपन बना रही हूँ तो इसको मैं कटिंग करूँगी। तो इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर चुकी हूँ और इसको मैं पट्टी लगा करके बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैं पट्टी की कटिंग कर चुकी हूँ। या ये डेढ़ इंच के करीब में रखी हूँ, ये ढाई इंच के करीब में। एक साइड पतला लगता है और एक साइड थोड़ा सा चौड़ा लगता है। तो इस तरह से इसको सीधा करके और इसको उल्टा करके मैं सिलाई लगाऊँगी और इस साइड में इसको मैं उल्टा करके और इसमें मैं सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। इसको उल्टा करके फोल्ड करूँगी और इस पर मैं सिलाई लगाऊँगी। इस तरह से आएगा और इसको मैं सीधा रख करके इस पर फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी। तो दोनों में मैं सिलाई लगा चुकी हूँ और मैं पिन के मदद से इस पर पिन लगा दूँगी ताकि सिलने में आसानी हो। इसी तरह से मैं बैक पार्ट के गला बनाऊँगी, पट्टी लगा करके पलट करके सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं पलट करके सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं फ्रंट पार्ट में नीचे के साइड में सिलाई लगाऊँगी। तो पट्टी रख करके इस पर रख सिलाई लगाऊँगी और फोल्ड करके मैं सिलाई लगा दूँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं कंधे को ज्वाइंट करूँगी तो इसको मिलाते हुए इस पर सिलाई लगाऊँगी। दोनों कंधे को मिलाते हुए इस पर सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं बैक साइड में कटिंग करूँगी तो यहाँ पे मैं निशान लगाऊँगी टू इंच पे। तो इस तरह से मैं टू इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये मैं बैक साइड छोटा बना रही हूँ। यहाँ पे मैं डोरी लगा करके बनाऊँगी। तो इस तरह से मैं कटिंग कर चुकी हूँ और इसको मैं फोल्ड करके सही से मिला लूँगी। और यहाँ से मैं निशान लगा रही हूँ टेन इंच पे। ये टेकिंग में लगाऊँगी और ये इधर से मैं फोर इंच पे निशान लगा रही हूँ। और इसको इस तरह से पलट करके थपथपाने पे इसका निशान आ जाता है। तो दोनों साइड में इसको फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी दोनों में और यहाँ नीचे के साइड में फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं यहाँ से मिलाते हुए सिलाई लगाऊँगी, मिलाते हुए इस पर सिलाई लगाऊँगी। दोनों साइड में इसी तरह से मैं सिलाई लगा दूँगी।
तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। इस तरह से तो छोटा, इतना छोटा आया है। अब मैं स्लीव की कटिंग करूँगी। तो इस तरह से मैं कपड़े को फोल्ड करूँगी। कपड़े को मैं अच्छे से सेट कर लूँगी। और यहाँ पे मैं स्लीव लेंथ ले रही हूँ उन्नीस इंच पे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी। स्लीव विड्थ में ले रही हूँ फाइव इंच पे और डेढ़ इंच का मैं मार्जिन ले रही हूँ और इस तरह से मैं सीधा लाइन खींच दूँगी। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। इसी तरह से मैं बाजू का शेप दे करके इसकी कटिंग करूँगी। इस साइड से मैं कटिंग करूँगी। इसी तरह से मैं दोनों बाजू की कटिंग करूँगी। तो यहाँ पे मैं ढाई इंच पे नीचे डाउन कर रही हूँ। इस तरह से मैं निशान लगा रही हूँ। इधर से मैं टू इंच और मैं बाजू का शेप दे दूँगी और मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। दोनों में बाजू इसी तरह से कटिंग करी हूँ। अब इसको मैं फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी। दोनों में इसी तरह से मैं सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं दोनों में इसी तरह से सिलाई लगा चुकी हूँ और इसको मैं रख करके इसमें अटैच करूँगी। दोनों बाजू को इसी तरह से रख करके मैं अटैच करूँगी। तो यहाँ पे मैं बाजू के, दोनों बाजू को अटैच कर चुकी हूँ और इस साइड में इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी। इस तरह से आएगा। दोनों साइड में इसी तरह से मैं सिलाई लगा दूँगी। अब मैं डोरी के लिए कपड़ा काट रही हूँ तो इसको मैं फोल्ड करी हूँ। इस तरह से फोल्ड करने से आसानी से कट जाता है। इसको मैं डेढ़ इंच के करीब में कटिंग कर रही हूँ तो इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी। निशान लगा करके इसकी मैं कटिंग करूँगी। तो मैं बैक साइड में चार डोरी लगाऊँगी तो इसी तरह से मैं दोनों की कटिंग कर लूँगी। ये मैं वेलवेट का कपड़ा नहीं लगा रही हूँ, उसका डोरी बहुत मोटा हो जाता है, इसलिए मैं साड़ी का कपड़ा का बना रही हूँ। तो मैं इसकी कटिंग कर चुकी हूँ और इसको फोल्ड करके इसमें मैं सिलाई लगाऊँगी, दोनों में इसी तरह से सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ और एक सुई के मदद से मैं इसको पलटूँगी। इस तरह से हल्के हाथों से मैं खींच खींच करके इस पे मैं इसको मैं पलटूँगी। तो यहाँ पे मैं पलट चुकी हूँ दोनों डोरी। इसको मैं फोल्ड करके अब इससे मैं कट लगाऊँगी इस तरह से। अब मैं ब्लाउज में अटैच करूँगी। तो यहाँ पे जो बड़ा सा बड़ा है तो इस तरह से रख करके इसमें सिलाई लगाऊँगी दोनों साइड में।
इस साइड में इसी तरह से मैं दोनों साइड में रख कर के सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ दोनों साइड में। इसकी मैं कटिंग करूँगी तो यहाँ पे मैं कटिंग कर रही हूँ और इसको मैं लटकन लगाऊँगी। तो इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाऊँगी सब में इसी तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ, लट डोरी लगा, डोरी बना चुकी हूँ। अब मैं इसमें स्टोन लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं स्टोन ली हूँ, इसको मैं ग्लू की मदद से मैं इसमें पूरा मैं लगाऊँगी, बाजू पे और बैक साइड फ्रंट साइड में लगाऊँगी। तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ग्लू के हेल्प से मैं स्टोन लगाऊँगी। तो इस तरह से मैं पहले ग्लू लगाऊँगी। ये मैं बाजू पे लगा रही हूँ। तो इस तरह से एक एक उठा करके मैं इस पे रखूँगी। तो ये मैं बैक साइड में लगा रही हूँ। इसे लगाने से इसका लुक और भी प्यारा लग रहा है। तो यहाँ पे मैं पूरा लगा चुकी हूँ। ये मेरा फाइनल लुक है, आप देख सकते हैं। आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. I got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow.